करते हैं आज के लिए कौन सी खबरें, कौन से स्टॉक्स फोकस में रखने हैं उस पर। और आज भी आपके पास एक लंबी लिस्ट होगी नतीजों की, क्योंकि कल बाजार बंद होने के बाद कई सारे रिजल्ट्स आते हुए दिखे। ये रिजल्ट्स कैसे रहे ये पहले जानते हैं शरद से, उसके बाद खबरों की तरफ रुख करेंगे। गुड मॉर्निंग शरद, बताएं कौन से रिजल्ट्स आए कल बाजार बंद होने के बाद?
गुड मॉर्निंग मानसी। तो अहम मिड कैप स्पेस में जो है अच्छे रिजल्ट्स जो है देखने मिले हैं। सबसे पहले Aditya Birla Sunlife AMC के नंबर्स के बारे में बात करेंगे तो ओवरऑल जो है वीक सेट ऑफ नंबर्स देखने मिला है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे थोड़ी डिग्रोथ भी आई है रेवेन्यू में और मार्जिन्स भी थोड़ी सी जो है घटी है। एंड ऑफकोर्स जो यील्ड्स बढ़ जाती है एएमसी कंपनीज़ की तो उसके कारण जो है आपको एएमसी स्टॉक्स में जो है आप कह सकते हैं कि टाइप से प्रेशर देखने मिला है ऑफकोर्स। लेकिन H D F C A M C का हालांकि मार्केट शेयर में ग्रोथ भी आया था तो ऑफकोर्स एक आउटलायर भी है। इसके अलावा सी इन्फो सिस्टम्स जो मैप माई इंडिया का ब्रांड है उनके नतीजे जो है मिले जुले आए हैं। हालांकि आय में 35% से ज़्यादा का ग्रोथ आया है, बट प्रॉफिट सपाट रही है और मार्जिन्स में 410 बेसिस पॉइंट्स का गिरावट देखने मिला है। Tata Chemicals के स्ट्रॉन्ग नंबर्स आए हैं। अब ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो रेवेन्यू 40% उठा है, एबिडा भी 84% का ग्रोथ आया है। और इंपॉर्टेंट कमेंट्री मैनेजमेंट के दो पॉइंट्स की है। सबसे पहला है कि जो कॉस्ट की जो इन्वायरमेंट है कॉस्टिंग की वो अब जो है स्टेबलाइज हो रही है करंट मीडियम टर्म में, तो वो एक इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट आया। इसका मतलब इन्फ्लेशन महंगाई जो है थोड़ी पीक आउट कर रही है, ये मैनेजमेंट का टोन था। इसके अलावा जो सोडा ऐश प्राइसेस है वो अभी भी स्ट्रॉन्ग प्राइसेस में रोबस्ट प्राइस हैं और अक्रॉस ज्योग्राफी, तो उसके कारण रियलाइजेशंस में जो है इम्प्रूवमेंट देखने मिल रहा है। तो जब कंपनी की रियलाइजेशन इंप्रूव होती है तो रेवेन्यू ग्रोथ भी अच्छा होता है। एंड ऑफकोर्स जो डिमांड ट्रेंड्स आ रहे हैं क्लाइंट से वो भी स्ट्रॉन्ग हैं। Anupama Rasayan के भी आंकड़े देखें तो थोड़े स्ट्रॉन्ग सेट ऑफ नंबर्स देखें अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपेयर करें तो रेवेन्यू में 55% का ग्रोथ आया है और मार्जिन में भी 120 बेसिस पॉइंट्स का जो है अब तक देखने मिला है। और मैनेजमेंट ने कहा है कि जो गाइडेंस है तो वहाँ पे कह रहे हैं कि जो उनके कस्टमर्स हैं उनको और ज़्यादा अपवर्ड बायस आ रहे हैं वॉल्यूम्स को लेके, इसका मतलब ज़्यादा ऑर्डर्स आ रहा है इन कस्टमर्स से। और इसके अलावा आगे वाले क्वार्टर्स में भी जो है स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस का मोमेंटम लेके चलेंगे। सिगाची इंडस्ट्रीज रिसेंटली लिस्टेड थी, 830 करोड़ की मार्केट कैप की कंपनी, यहाँ के मिले जुले नतीजे आए हैं। रेवेन्यू हालांकि 44% का ग्रोथ आया है। ऑफकोर्स जो बेस ईयर होती है वो थोड़ी सी कम है तो उसके कारण मोस्ट ऑफ द अर्निंग्स आप ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखेंगे तो वो हायर साइड में रहेंगे, स्पेशली कमोडिटी प्लेस को लेके। हालांकि मार्जिन में फिर भी मिले जुले नतीजे ओवरऑल देखने मिल रहे हैं। Gokuldas Exports के बारे में बात करें तो यहाँ पे रेवेन्यू पैट दोनों स्ट्रॉन्ग नंबर्स दिखाए गए हैं और ऑलमोस्ट 60% का ग्रोथ पैट में दिखा है। सुप्रीम पेट्रोकेम के नतीजे ऑफकोर्स थोड़े वीक सेट ऑफ नंबर्स आए हैं। एंड ऑफकोर्स जो रिफाइनिंग मार्जिन्स होती है यहाँ पे ओवरऑल सारे कंपनीज ने जो वीक सेट ऑफ रिजल्ट्स दिखाए हैं। हालांकि इंपॉर्टेंट न्यूज़ ये भी है कि बोर्ड ने अप्रूवल दे दिया है शेयर स्प्लिट के लेके। अगर आप एक शेयर होल्ड कर रहे हैं तो आपको दो शेयर्स मिलने वाले हैं। फेस वैल्यू चार रुपये प्रति शेयर का, तो वो दो रुपये प्रति शेयर हो जाएगा। एस बी आई कार्ड्स के आंकड़े की बात करें तो एस्टिमेट से जो मिस ज़रूर है और लगभग ओवरऑल देखा जाए तो लगभग 10% जो है आप ले लीजिए रेवेन्यू, एबिडा, मार्जिन, ये सारे जो नंबर्स हैं उन्होंने 10% से कम अनुमान के आए हैं। हालांकि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे आंकड़े बर, बड़े ज़रूर हैं। Balaji Amines की बात करें तो यहाँ पे भी नंबर्स देखे तो एक डिसेंट सेट ऑफ नंबर्स आई हैं और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे मार्जिन पे ग्रोथ आया है। कैपेक्स को लेके जो है 300 से साढ़े तीन सौ करोड़ का जो है अनाउंसमेंट आया है और वॉल्यूम ऑफ टेक जो एफ वाई ट्वेंटी थ्री में एक्सपेक्टेड है जो सेकेंड हाफ में वो स्ट्रॉन्ग रहने वाली है, तो इस पे ज़रूर फोकस रखिएगा। वैभव ग्लोबल के नतीजे के बारे में बात करें तो कह सकते हैं वीक सेट ऑफ नंबर्स आया, रेवेन्यू ज़्यादा ग्रोथ नहीं किया है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे सिर्फ दो परसेंट बढ़ा है, नेट प्रॉफिट गिरा है, एबिटा गिरा है, मार्जिन्स में जो है तीन सौ बेसिस पॉइंट्स का दबाव देखने मिला है। और आखिर में मैं बात करूँगा इंडस टावर्स का, सिक्वेंशियली नंबर्स देखें तो पूरी वीक सेट ऑफ नंबर्स आई है, मार्जिन्स में थोड़ी सी हल्की इंप्रूवमेंट ज़रूर है, लेकिन देखा जाए तो नंबर्स जो है एनालिस्ट एस्टिमेट से बिलो आए हैं और जो टेनेंसी रेशियो होती है वो भी घट गई है टावर्स की, और जो रेवेन्यू एबिटा में जो है एक वन टाइम सेटलमेंट गेन आया है हज़ार करोड़ का, और इसके अलावा एक एडिशनल प्रोविजन आया है डाउटफुल डेट का, वो लगभग सत्रह सौ सत्तर करोड़ का है दूसरे तिमाही में, क्योंकि एक लार्ज कस्टमर का जो पेमेंट है वो डिले हो गया है। तो हम लोग कह सकते हैं कि ओवरऑल एक साइड केमिकल स्टॉक्स को ले लीजिए, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो है अच्छी ग्रोथ दिखाए गए हैं, लेकिन मार्जिन सिक्वेंशियली अभी भी दबाव पे है। हालांकि कह सकते हैं कि इन्फ्लेशन जो है जिस तरह मैनेजमेंट कमेंट्री की आ रही है टोन कि वो थोड़ी सी पीक कर गई है, और ऑफकोर्स डिमांड ट्रेंड्स लेकिन हालांकि केमिकल कंपनीज के लिए स्ट्रॉन्ग है, और नॉन केमिकल स्पेस में जो बाकी सारे स्टॉक्स के बारे में बात करें तो ओवरऑल मिले जुले नतीजे आए हैं। तो मानसी इंटायर फोकस जो रहने वाला है ना एकदम स्टॉक स्पेसिफिक आज रहने वाला है मार्केट्स में।
एब्सोल्युटली शरद, आपने सही भी कहा। और Q2 के नंबर्स जो है उसमें मैनेजमेंट कमेंट्री क्या कुछ निकल कर आ रही है, इस पर सबसे ज़्यादा हमें ध्यान देना है। और जिस तरह से शरद हमें बता रहे हैं, ज़्यादातर कैश के जो नंबर्स आए हैं मिले जुले या तो वीक सेट ऑफ नंबर्स आए हैं, लेकिन Tata Chemicals के नतीजे जो स्ट्रॉन्ग हैं, Anupama Rasayan के नंबर्स जो स्ट्रॉन्ग है, इस पर ज़रूर नज़र हमें रखनी होगी। इसके अलावा ट्रिगर्स खबरों वाले शरद बताएं कौन से हैं?
जी बिल्कुल, सबसे पहले IDBI Bank फोकस में रहेगा। ऑफ कोर्स अंकुर ने भी कहा था विस्तार से, ये डाइवेस्टमेंट को लेके है, यहाँ पे अमेंडमेंट हो सकती है उनकी प्रिलिमिनरी इंफॉर्मेशन मेमोरेंडम को लेके, जहाँ पे इनवाइट कर सकते हैं एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट, और ये डेट की एक्सटेंशन हो गई है, पहले अट्ठाईस अक्टूबर था, अब वो बढ़ के नवंबर टेन हो गई है। हालांकि सारे टाइमलाइंस एक ही हैं। वेदांता भी फोकस में रहेगा, यहाँ पे जो है कंपनी ऑपरेट कर रही है, उनकी जो ऑयल एंड गैस की प्रोडक्शन फैसिलिटी है राजस्थान में, और उनकी एक एक्सटेंशन हो गई है प्रोडक्ट शेयरिंग कॉन्ट्रैक्ट को लेके, अब वो जो है दो हज़ार बीस से एक्सटेंड करके अगले दस साल तक कर दी है। हालांकि इम्पैक्ट ज़्यादा स्टॉक में नहीं पड़ेगा क्योंकि ये जो पूरी सेगमेंट है सिर्फ सात परसेंट कंट्रीब्यूट करती है रेवेन्यूज़ में वेदांता के लिए, तो इसको ज़रूर लेकिन फोकस में रखिएगा। वैस्कॉन इंजीनियर्स भी फोकस में रहेगा, और यहाँ पे जो है लगभग मार्केट कैप छः सौ चौदह करोड़ का है, लेकिन उन्होंने पहला रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट साइन कर लिया है मुंबई में सांता क्रूज एरिया में। ऑफ कोर्स ये जो रेवेन्यू जनरेशन होने वाली है वो लगभग दो सौ पच्चीस करोड़ के रुपए के लिए है, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि कंपनी का मार्केट कैप ही छः सौ चौदह करोड़ का है, तो स्टॉक को ज़रूर स्मॉल कैप से इसमें ट्रैक करेगा। और आखिरी में मैं बात करूँगा धानुका एग्रीटेक का, यहाँ पे जो है बोर्ड कंसिडर करेगी बाय बैक ऑफर, और ये नवंबर फर्स्ट को होने वाला और ये टेंडर ऑफर के रूट के थ्रू होने वाला। और कल ही जो है कावेरी सीड्स का भी अनाउंसमेंट आया था कि बाय बैक के लेके।
हम्म, बिल्कुल शरद, शुक्रिया ये सारी की सारी खबरें भी हमें बताने के लिए। तो IDBI bank, Vedanta, Vascon engineers, Dhanuka Agritech जैसे स्टॉक्स हैं जो कि न्यूज़ फ्लोज के चलते आज फोकस में रहेंगे। इन स्टॉक्स पर क्या रिएक्शन आता है इस पर भी नजर रहेगी। लेकिन।